ओके हेलो चैटर्स माइनेम इस जोईट एंड यूर वाचिंग रैश्ल चैटर्स तो गैज आज की इस एपिसोड में हम बात करने वाले हैं New Universal Champion के बारे में New Universal Champion वो थो भी Roman Reigns बनें लेकिन जैसे कि आप लोग जानते हैं डेवलोबली का रूल है कोई भी Superstar Champion बनता है तो कभी ने कभी उसे हार ना होता है और उसके बाद New Champion बनता है तो Universal Champion सिबसे जोड़े यहा आसक जरूर देखिए तो सबसे पहले वीडियो में आगर बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूँ इस पूरी लिस्टे में आपको 10 Superstar के नाम बताने वारा हूं जो कि Roman Reigns के बाद युनिवरसल Champion बन सकते हैं अब वो नाम ऐसे नहीं कि Roman Reigns के बाद कौन बनेगा उसके बाद के साथ यहाँ पर Baron Corbin भी खड़े हैं जैसके हम लोग जानते हैं फिलाल उनका रोल कॉंस्टेबल Baron Corbin का और कहीं नहीं कहीं Roman Reigns के बीज़े में अनबन देखने को मिले और बेटिंग और्स में Baron Corbin का भी नाम है कि वह में Universal Champion बनते वे दिखाई दे सकते हैं नमबर आठ पर य उनिवर्सल चैंबिन बनते वे दिखाई दे सकते हैं यहाँ पर सैथ रॉलेंज के ठीक साथ डीन अमरूज भी खड़ें आर्टी नमबर पर उनका भी यहाँ पर चांस बनता है कि वह में Roman Reigns के बाद युनिवर्सल चैंबिन बनते वे दिखाई दे सकते हैं और यहाँ पर तो काफे चिस्टोलान और सैंस भी बनाए जा सकता है क्योंकि अल्रीडी वो Roman Reigns के साथ हमने पहले उने फ्यूड में देखा है अब एक कदम उपर आते हैं जहाँ पर नमबर पांच पर है फिन बैलर जैसिके हम लोगों के नहीं मने नाट होगे एपिसोड में देखा था फ वन अन ओली दबीस्ट ब्रॉक लेस्टन ब्रॉक लेस्टन ब्रॉक लेस्टन स्टिल यहाँ बैटिंग वाट्स में बने हो और नमबर चार पर उनका नाम है भली ऐसा लग रहा है कि शायद वर डॉबलोबली कमपनी चोड़ चुके हैं और वो यूफसी में जाने वाले हैं आगर डॉबलोबली यहाँ पर रॉमन रेंज के टाटल रेंग को काफी लंबा करती है और रैसल मीनिया में हमें दरॉक वर्सिस रॉमन रेंज की बीच मैस देखनी को मिलता है जो काफी टाइम से रूमर्स में भी है तो पॉसिबली हमें यहाँ पर रॉमन रेंज के बाद फिलाल की इस्टोरान को देखकर ऐसा लगता है कि शायद कहीं नहीं के उनका चांस ज्यादा है बट स्टिल कैविन ओमन्स यहाँ पर नमबर दो पर बने वे हैं और यहाँ नमबर वन पर कौन है शायद आप लोगो ने गैस करी लिया होगा और यह हैं Monster in the Bank, Monster among men, Bronze Roman यहाँ पर नमबर वन पर क्यों है आप लोग जानते हैं क्योंकि उनके पास है फिलाल ऐसी चीज़ जो कि Roman Reigns को सबसे ज़्यादा दिक्कत कर रही है और वो है Mind the Bank का Brief Case क्योंकि Bronzeman के पास यहाँ पर मौका है कि वो कभी भी Roman Reigns के ओपर कैश इन कर सकते हैं यहाँ पर सबसे ज़्यादा चांस Bronzeman का ही है कि वो Roman Reigns के बाद Universal Champion बने है और इसलिए इस लिस्ट में सबसे उपर है Bronzeman वैसे आपको बता दें जो लिस्ट है वो 13 Superstars के थी जहाँ रूम मैकंटार के नीचे भी तीन और Superstars है जो कि हैं जिंदर महाल, Bobby Roode and Jason Jordan तो काई जीते हो पूरी लिस्ट के यहाँ पर Roman Reigns के बाद कौन से Superstar Universal Champion बनता है दिखाए दे सकता है अकौर्डिंग टो बैटिंग ओड्स कमेंट करके आप मुझे बताने कि इन Superstar में सब क्या चाहते हैं कि कौन से Superstar Universal Champion बने इसके अलावा अगर आप पर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रू करना और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ उस बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए तकि आपको मारे चैनल पर इससी तरह से WWE के अपडेट्स न्यूज, डिमर्स और कच इंटरस्टिंग बाते जानने को मिलती रहें So see you guys in my next video